हेलो गाइस, मैं हूं राहुल और आपका स्वागत है एक और वीडियो में। इस वीडियो में मैं अपनी कार का टाइम रीसेट करने वाला हूं, तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए आपको दोनों नॉब को प्रेस करना है साइमल्टेनियसली और होल्ड करके रखना है जब तक आवर्स वाला डिजिट ब्लिंक नहीं करना शुरू होता। इसके बाद राइट नॉब को टर्न करना है जिससे आवर्स चेंज होंगे। इसमें मैं वन ओ क्लॉक सेट करने वाला हूँ, तो जैसे ही वन पे आएगा तो मैं इसको पुश कर दूँगा। अब मिनट वाला डिजिट ब्लिंक होगा और इसको मैं राइट नॉब को टर्न करूँगा और जैसे ही ज़ीरो पे आता है तो मैं राइट नॉब को पुश कर दूँगा और इस तरह से वन ओ क्लॉक सेट हो चुका है। कार को एक बार ऑफ़ करके ऑन करते हैं और चेक करते हैं कि ये रिफ्लेक्ट हो रहा है कि नहीं। तो ये रिफ्लेक्ट हो रहा है, वन ओ क्लॉक शो कर रहा है। तो इसको मैं फिर से करेक्ट टाइम कर देता हूँ जो कि छः बज के पाँच मिनट है। तो इसको होल्ड करना है और आवर्स जैसे ही ब्लिंक करता है तो इसको राइट नॉब को रोटेट करना है और जैसे ही सिक्स होता है तो राइट नॉब को प्रेस करना है। इसके बाद मिनट्स वाला ब्लिंक होगा, इसको फिर टर्न करना है और जैसे ही फाइव आएगा तो इसको पुश कर देना है और इस तरह छः बज के पाँच मिनट सेट हो चुके हैं। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। Thanks for watching. मिलते हैं अगली बार।